Hello friends, this is Rahul, welcome to my YouTube channel VATS IAS. VATS IAS YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। तो अभी हम सी सैट मैथ पढ़ रहे हैं। तो अभी हम, हमने पिछले के पीछे के तीन वीडियोस में कुछ पढ़ लिया है, ठीक है, उसी के आगे हम कंटिन्यू कर रहे हैं। आज लास्ट वीडियो में हम जो पढ़ाई कर रहे थे वो कर रहे थे डिविजिबिलिटी ऑफ टू, दो से विभाज्यता की जांच कर रहे थे और उसको हमने कवर कर लिया था। आज हम तीन से विभाज्यता की जांच की चेक करेंगे। तो आइए चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तीन से विभाज्यता कैसे होती है? कोई भी नंबर हम लेंगे, उसको चेक करना है कि ये तीन से पूर्णतः विभा व्यू क्लियर नहीं आ रहा होगा, एक मिनट, ठीक है। देखिए, हमें कोई भी नंबर दिया जाए और उसको देखकर बताना है कि क्या ये नंबर तीन से विभाज्य होगा पूर्णतया या नहीं होगा। तो उसकी जांच कैसे करेंगे, पहले इसका रूल लिख लीजिए, उसके बाद चेक करके बता रहे हैं। ठीक है, तीन से विभाज्यता का रूल ये है कि कोई भी संख्या, कोई भी संख्या तीन से पूर्णतः विभाज्य होगी अगर उस संख्या के अंकों का योग तीन से विभाज्य हो जाए। जैसे हम लेते हैं एक नंबर 81, ठीक है, 81 ये तीन से विभाजित होगा कि नहीं, सीधे देखते हैं, इसके अंकों का योग करते हैं। Eight plus one equal to nine, आठ और एक नौ आ गया। तो नौ देखते हैं सीधे सीधे तीन से डिविजिबल है, तो इसलिए ये 81 भी तीन से डिविजिबल होगा। एक नंबर और लेते हैं थ्री फोर थ्री, क्या यह तीन से डिवाइड हो जाएगा? सीधे से देखना है, थ्री प्लस फोर प्लस थ्री ये आएगा टेन, ठीक है, चार तीन सात तीन दस, दस तीन से डिवाइड नहीं है इसलिए ये नंबर भी तीन से डिवाइड नहीं होगा। एक नंबर और लेते हैं seven two nine, seven plus two plus nine ये आएगा एट्टीन, अठारह, सात दो नौ, नौ नौ अठारह, तो ये तीन से डिवाइड हो जाएगा ना, इसलिए सेवन टू नाइन भी थ्री से डिवाइड हो जाएगा। क्लियर है? और नंबर लेते हैं चार अंकों की, ठीक है, one zero two three, one thousand twenty three, एक हज़ार तेईस, इसका देख लेते हैं, one plus zero plus two plus three, दो एक तीन तीन छः, छः डिवाइड हो जाएगा तीन से, इसलिए एक हज़ार तेईस भी तीन से डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, इसको लिख लीजिए और ये भी समझ लीजिए कैसे कर-, किया जाएगा। सिंपल है, संख्याओं, संख्या के जो अंक है उनको जोड़ लेना है, अगर वो तीन से डिवाइड हो जाएगा तो मतलब वो संख्या भी तीन से डिवाइड हो जाएगी, सिंपल है। आगे चलते हैं, अब चार से देखते हैं। ठीक है, चार से क्या है, कोई भी संख्या हमें देखना है और <coughs> उस संख्या को सिर्फ देखकर बताना है कि ये चार से डिवाइड हो जाएगी कि नहीं, तो उसका क्या रूल है उसको देख लेते हैं। पहले रूल लिख लीजिए, फिर उसके बाद एग्जाम्पल से करके बताता हूँ।
ठीक है, चार से विभाज्यता का रूल है, कोई भी संख्या चार से पूर्णतः विभाज्य होगी अगर उस संख्या के अंतिम अंतिम दो अंक चार से विभाज्य हों या फिर अंतिम दोनों अंक शून्य हों। यहाँ पर मैंने दो शून्य लिखा है, ठीक है, ये इनफाइनाइट नहीं बनाया, इनफाइनाइट और डबल जीरो में अंतर है, ये डबल जीरो है और दोनों को जोड़ देंगे इस तरह तो ये इनफाइनाइट हो जाता है। ये जो मैंने लिखा है ये इनफाइनाइट नहीं है, ये डबल जीरो है, ठीक है। तो रूल ये है कि अगर कोई भी संख्या लेंगे, अगर उसका अंतिम दोनों अंक डबल जीरो है या फिर अंतिम दोनों अंक से बनी संख्या जो होगी अगर चार से डिविजिबल होगी तो उस केस में पूरी की पूरी संख्या चार से डिवाइड हो जाएगी, मतलब पूर्णतया विभाजित हो जाएगी, या फिर कह सकते हैं चार से पूरी तरह वो संख्या कट जाएगी। जैसे जैसे एक नंबर लेते हैं चार सौ छत्तीस, फोर हंड्रेड थर्टी सिक्स लिखा है मैंने, तो हमें देखना है क्या ये चार से डिवाइड हो जाएगी। एक तो तरीका है कि इसको भाग करके देखिए, हमारे पास इतना समय तो है नहीं, तो हम सीधे देख के कैसे बताएंगे। यहाँ देखिए लास्ट के दो डिजिट थ्री और सिक्स, ठीक है, ठीक है, थर्टी सिक्स बन रहा है, थ्री और सिक्स दो, इन दोनों अंकों से जो संख्या बन रही है वो है थर्टी सिक्स यानी कि छत्तीस। तो छत्तीस चार से डिवाइड हो जाएगी, चार नवा छत्तीस, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, ठीक है। तो मतलब थर्टी सिक्स जो है ये फोर से डिवाइड हो जाएगा, इसलिए four hundred thirty six, view clear नहीं आ रहा होगा, एक मिनट, अब ठीक है। देखिए फोर हंड्रेड थर्टी सिक्स जो है इसमें थर्टी सिक्स लास्ट में है, थ्री और सिक्स को मिलाकर, तो ये चार से सीधे सीधे डिवाइड हो जाएगा, इसलिए ये चार सौ छत्तीस भी चार से डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, एक और नंबर लेते हैं eight hundred forty four. Eight hundred forty four में जो लास्ट के लास्ट के जो दो डिजिट हैं वो उनसे संख्या बनेगी फोर्टी फोर, ठीक है, फोर्टी फोर ये सीधे सीधे चार से डिवाइड हो जा रही है, आपको पता है ग्यारह चौके चौवालीस। ठीक है, तो ये चार से डिवाइड हो जा रही है, इसका मतलब आठ सौ चौवालीस भी चार से डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, एक नंबर और लेते हैं, जैसे मान लीजिए दो सौ, तो क्या ये चार से डिवाइड हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा, लास्ट में दो जीरो आ गया, तो मतलब ये चार से डिवाइड हो जाएगा। एक नंबर ले लेते हैं, जैसे छः सौ, तो क्या ये डिवाइड हो जाएगा चार से? बिल्कुल हो जाएगा, क्योंकि लास्ट में दो जीरो आ गया। अगला देखते हैं पाँच से विभाज्यता। पाँच से विभाज्यता का रूल है लास्ट डिजिट जीरो आए या पाँच आए। ठीक है, अंतिम अंक पाँच हो या जीरो हो, फाइव या फिर जीरो, पाँच या शून्य। अगर इन दोनों संख्याओं के अलावा, इन दोनों अंकों के अलावा अगर कोई भी अंक आता है इकाई के स्थान पर, तो वो संख्या पाँच से डिवाइड नहीं होगी। अंतिम अंक लिखा है ना यहाँ पे, तो अंतिम अंक का मतलब है इकाई का अंक। ठीक है, इकाई का अंक पाँच हो या जीरो हो, जैसे एक संख्या लेते हैं पंद्रह, तो ये पाँच से डिवाइड होगा, पता है आपको पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा, फिफ्टी फाइव हो जाएगा, वन हंड्रेड फिफ्टी फाइव हो जाएगा, लास्ट में फाइव आया, वन हंड्रेड होगा, हो जाएगा, लास्ट में जीरो आया, वन थाउजेंड हो जाएगा, लास्ट में जीरो आया, वन थाउजेंड वन नहीं होगा, लास्ट में वन आ गया, पाँच या जीरो आना चाहिए इकाई के स्थान पर, यानी कि वंस प्लेस पे पाँच रहे या जीरो रहे तभी पाँच से डिवाइड होगा, नहीं तो नहीं होगा। जैसे पचपन में पाँच लास्ट में है, डिवाइड हो जाएगा, फिफ्टीन में लास्ट में पाँच है, हो जाएगा, लास्ट में जीरो है, हो जाएगा, वन हंड्रेड फिफ्टी फाइव ये भी हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा, वन थाउजेंड वन नहीं होगा, टू हंड्रेड थ्री नहीं होगा, लास्ट में थ्री आ गया, टू हंड्रेड वन लास्ट में वन आ गया, नहीं होगा। ठीक है, तो समझ गए। अगर अंतिम अंक यानी कि इकाई वाला अंक अगर पाँच या जीरो है तो पाँच से डिवाइड हो जाएगा, नहीं तो नहीं विभाजित होगा। ठीक है, अगला देख लेते हैं छः से विभाज्यता। छः से विभाज्यता, छः से विभाज्यता का रूल ये है कि कोई भी संख्या अगर सम संख्या है यानी कि इवन नंबर है और उसके अंकों का योग तीन से विभाजित हो रहा है तो उस केस में वो संख्या छः से विभाजित हो जाएगी। कहने का तात्पर्य ये है कि अगर कोई संख्या तीन से विभाजित होती है और सम संख्या है तो वो छः से विभाजित हो जाएगी। ठीक है, रूल लिख लीजिए। ठीक है, कोई भी संख्या अगर सम संख्या है और उसके अंकों का योग तीन से विभाज्य है तो वह संख्या छः से विभाज्य होगी। पूरा लिख लीजिए उसके अंकों। ठीक है, कोई भी संख्या अगर सम संख्या है और उसके अंकों का योग तीन से विभाज्य है तो वह संख्या छः से विभाज्य होगी। जैसे देख लीजिए, ठीक है, यहाँ पे एक नंबर लिखा मैंने थ्री थर्टी सिक्स, तीन सौ छत्तीस। ठीक है, तो इसमें देखिए ये क्या सम संख्या है, बिल्कुल है, लास्ट में सिक्स आ रहा है तो मतलब ये सम संख्या है इकाई के स्थान पे। और अगर ऐसे नहीं समझ में आ रहा है तो आप दो से भाग करके देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। दो से भाग हो गया तो मतलब वो दो, दो से कट गया है यानी कि विभाजित हो गया है, या मतलब कि दो से विभाजित हो गया तो सम संख्या है। नहीं सीधे तौर पे आप ऐसे समझ सकते हैं, लास्ट अंक zero two four six eight में से कोई एक आएगा तो वो सम संख्या होगी। तो यहाँ पे सिक्स आ गया है तो ये सम संख्या है। तो अब इसका रूल देखिए, दूसरा पार्ट, ये तीन से विभाज्य होना चाहिए इसकी अंकों का योग। ठीक है, या फिर सीधे तौर पे ये भी कह सकते हैं कि ये क्या ये संख्या तीन से विभाजित है, इसको चेक कर लीजिए। इसके लिए क्या करेंगे, जोड़ लेंगे तीन तीन छः और छः छः बारह, ठीक है, थ्री प्लस थ्री, सॉरी ये थ्री है बेटा, ठीक, जिस पे उंगली मैंने रख दिया तो ये स्याही ख़राब हो गई। तो आप जान लीजिए थ्री थ्री सिक्स है, मतलब कि three plus three plus six equal to twelve, तीन तीन छः, छः छः बारह। तो अब देखिए जो बारह है, ट्वेल्व है, ये तीन से डिवाइड हो जाता है और यहाँ पे सम संख्या भी है, तो इस हिसाब से हमारे रूल के अनुसार थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, पूर्णतया। एक संख्या और लेते हैं फोर हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, फोर हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स में देखिए लास्ट का जो डिजिट है सिक्स है, यानी कि ये सम, सम संख्या है, संख्या सम हुई और इसके अंकों का योग जोड़ लीजिए, चार दो छः, छः छः बारह, ठीक है, four plus two plus six लिख दे रहा हूँ, ठीक है, फोर टू सिक्स और सिक्स मिला दिए ट्वेल्व हो गया, चार दो छः, छः छः बारह, ठीक है, जोड़ लिया इसको, इसके अंकों को, तो आ गया बारह, और बारह आपको पता है तीन से डिवाइड हो जाता है, और ये संख्या भी सम है, लास्ट डिजिट सम आ रहा है, तो इसलिए ये छः से डिविजिबल है, ठीक है। और लेते हैं एक नंबर, मान लीजिए यहाँ पर मैं लिख देता हूँ इसके ऊपर three hundred forty one, last digit देखिए वन है। अब यहाँ पे वन होने से क्या हुआ, ये even number, sorry odd number हो गया। ऑड नंबर यानी कि विषम संख्या। जब संख्या विषम हो गई तो सीधे सीधे आपको कर देना है कि ये छः से विभाजित नहीं होगा, थ्री फोर्टी वन छः से विभाजित नहीं होगा। आपको दूसरे रूल पे जाना ही नहीं, दूसरे पार्ट पे। रूल का जो दूसरा पार्ट है वो है तीन से विभाज्य होना चाहिए या फिर उसके अंकों का योग तीन से विभाज्य हो, ठीक है, दोनों एक ही बात है। तीन से विभाज्य तभी होगा जब उसके अंकों का योग तीन से विभाज्य होगा। तो इसका मतलब यहाँ पे पहले पार्ट में ही फेल कर गया, यहाँ पे रूल थ्री फोर वन आ गया, लास्ट में वन आ गया, मतलब ये विषम संख्या है। जब विषम संख्या है और रूल क्या कह रहा है कि संख्या सम होनी चाहिए, तो सीधा मतलब कि दूसरे पार्ट में जाना, सीधे बता देना कि ये छः से डिवाइड नहीं होगा।
ठीक है, यहाँ पे देखो थ्री फोर फोर एक नंबर लिख दिया मैंने। क्या ये छः से विभाजित होगा? सबसे पहला पार्ट देखते हैं, क्या ये सम संख्या है? बिल्कुल है, लास्ट में चार आया है तो ये सम संख्या है, पहला पार्ट सही। लेकिन इसके अंकों का योग तीन से विभाज्य है, चार तीन सात चार ग्यारह, ग्यारह आ गया, ग्यारह तीन से विभाज्य नहीं है, इसलिए दूसरा पार्ट फेल कर गया, मतलब थ्री फोर फोर डिवाइड नहीं होगा सिक्स से। ठीक है, आगे चलते हैं, सेवन का देख लेते हैं, रूल लिख लेते हैं पहले। कोई भी संख्या सात से विभाजित होगी अगर संख्या के अंतिम अंक को दुगना करके, ठीक है, कोई भी संख्या सात से विभाजित होगी अगर संख्या के अंतिम अंक को दोगुना करके बची हुई संख्या से घटाया जाए और शेषफल सात से डिवाइड हो। ठीक है, कोई भी संख्या सात से विभाजित होगी अगर संख्या का अंतिम अंक को डबल कर दिया जाए, मतलब उसका जो अंक रहेगा उस अंक को दोगुना कर दिया जाए और जो बची हुई संख्या होगी उससे घटा दिया जाए, तो जो शेष फल आएगा अगर वो सात से विभाज्य है तो वो नंबर भी वो नंबर भी सात से विभाजित हो जाएगा। उदाहरण के लिए देखते हैं, छः सौ अट्ठावन, इसका देख लेते हैं क्या है सात से विभाजित होगा। तो सबसे पहले ला, लास्ट वाला डिजिट यानी कि इकाई का अंक उठाते हैं तो इसका डबल करते हैं। आठ है, आठ का डबल कर दिए, हो गया सोलह। ठीक है, ये हो गया सोलह। और बची हुई संख्या क्या है, ये है पैंसठ, सिक्सटी फाइव। अब पैंसठ में सोलह को घटाइए, ये आज आ जाएगा फोर्टी नाइन, उनचास। और आपको पता है उनचास सात से डिवाइड हो जाता है, सात सते उनचास। ठीक है, इसलिए ये सिक्स हंड्रेड फिफ्टी एट भी सेवन से डिवाइड हो जाएगा। एक और देखते हैं छः सौ बहत्तर। ठीक है, छः सौ बहत्तर को देख लेते हैं। इसमें लास्ट डिजिट है टू, टू का डबल कीजिए फोर। ठीक है, और एक स्टेप कर दे रहा हूँ, कंफ्यूजन ना पड़े आप लोग। टू टू जा फोर, दो दूना चार। ठीक है, अब बचा क्या है सिक्सटी सेवन। अब सिक्सटी सेवन में इस फोर को घटाइए, आ गया सिक्सटी थ्री। सिक्सटी थ्री आपको पता है सेवन से डिविजिबल है, तो इसलिए सिक्स हंड्रेड सेवेंटी टू भी डिविजिबल हो जाएगा। एक नंबर और ले लेते हैं, मान लीजिए टू हंड्रेड थर्टी थ्री ले लिया, दो सौ तैंतीस। इसका देखते हैं, तीन को डबल कीजिए, ये आएगा सिक्स, बचा क्या है ट्वेंटी थ्री, तेईस में छः को घटाइए, आ गया सत्रह, सत्रह सात से डिवाइड नहीं होगा। ठीक है, सात से डिवाइड नहीं होगा, इसलिए ये दो सौ तैंतीस भी सात से डिवाइड नहीं होगा। ठीक है, तो ये सात से विभाजित नहीं हो पाएगा। ये सिंपल सा रूल है सात का। देखिए थोड़ा सा दिमाग लगाना है, जो भी लास्ट डिजिट रहेगा उसको आप डबल कर दीजिए, फिर जो बचा हुआ है उसमें से घटा दीजिए। अगर वो जो आया शेषफल अगर ये सात से डिवाइड हो रहा है तो पूरी पूरी नंबर सात से डिवाइड हो जाएगी। इसको देखिए सिक्स हंड्रेड सेवेंटी टू, तो इसका लास्ट डिजिट टू है, टू का डबल फोर, और बचा क्या था सिक्सटी सेवन, सिक्सटी सेवन में फोर को घटा दिया, सिक्सटी थ्री आ गया। और आपको पता है सिक्सटी थ्री सेवन से डिवाइड हो जाता है, इसलिए ये भी डिवाइड हो जाएगा। इसका देखिए लास्ट में है इकाई के अंक पे तीन, तीन का डबल किया छः, और बचा था तेईस, तेईस में छः को घटा दिया, आ गया सत्रह, और सत्रह सात से डिवाइड नहीं होता, इसलिए दो सौ तैंतीस भी डिवाइड नहीं होगा। ठीक है, तो ये क्लास अभी यहीं तक रहेगी, अगले वीडियो में इसकी आगे चलेंगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।